सर क्या है सवाल? हम बोले कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई, सुनो कुछ नहीं है। कैसे नहीं कुछ है सर बताइए। हम बोले length of a rectangle is increase by ten percent and breadth is decrease by ten percent. सुनो सर, ये रेक्टेंगल की जो लंबाई है ना उसको दस परसेंट से बढ़ा दिया जाए, चौड़ाई को दस परसेंट से कम कर दिया जाए, तो sir area of percentage change क्या होगा? हम बोले भूल गए एरिया ऑफ परसेंटेज चेंज क्या होता है, तब एक फार्मूला बनाया था क्या, सक्सेसिव परसेंटेज चेंज, उससे बन जाएगा। हम बोले एकदम बन जाएगा मेरे भाई। क्यों भाई भूल गए क्या? क्योंकि जब भी दो दो परसेंटेज का मान है कि नहीं, बोलो। हम बोले हाँ सर। तो भाई यहाँ पे देख लो नेट परसेंटेज चेंज, देख लो यहाँ पे नेट परसेंटेज चेंज चाहो तो उससे कई तरीके से बना दूंगा भैया, रुक जाओ। फार्मूला जब पढ़ाए थे तो लगा के दिखा देता हूँ, क्या टेंशन लेते हो तुम लोग यार। एक्स गुने वाई बटे सौ, ठीक है। हालांकि तुम्हारे लिए, हमारे लिए नहीं, हम तो अलग ही सोचते हो यार, रुक जाओ। सर जो बढ़ रहा है यानी लेंथ उसको प्लस, यानी प्लस दस, सर जो घट रहा है उसके लिए माइनस, ठीक है बाबू। यार देखो दस गुने माइनस दस बटे बाबू कितना सौ। सर ये दस और दस कट जाएगा, इधर क्या बचेगा दस गुने माइनस दस मतलब माइनस सौ बटेगा ही सौ, मतलब कट जाएगा बराबर माइनस वन। मेरे दोस्त रुक जाओ, रुक जाओ, ये माइनस क्या दिखाता है? हम बोले डिक्रीज हो गया, एरिया घट गई, कितना से वन, मतलब वन परसेंट का क्या डिक्रीमेंट। सर कौन सा ऑप्शन है? डिक्रीज बाई वन परसेंट। ये फॉर्मूला लगा लिए तुम लोगों ने, खुश हो गया कि नहीं? हाँ सर, लेकिन ऐसे मत करना, अब मत करना ऐसे, ठीक। अब देखो मिथुन सर कैसे करता है, रुक जाओ, हटा दूं कि नहीं हटा दूं? पेन इतना यार, इस सब के लिए पेन चलाओगे तुम लोग यार, है? देखो और टिक करो कैसे? अरे सर बताओ, हमारे लंबाई गुने चौड़ाई क्या होता है? अरे सर इसका एरिया होता है, होता है? हम बोले हाँ एरिया होता है। अच्छा पूरा लिख दूं, तुम लोग नाखुश मत हो जाना। हम बोले अपने मन से क्या हम एरिया को, अरे हमारा मन भैया परसेंटेज पड़े जो चाहे वो मानेंगे, कोई तुम्हें रोक नहीं सकता है। सर इसकी लंबाई को दस मान लो, हम बोले हाँ मान लो। सर इसकी चौड़ाई को दस मान लो, हम बोले मान लो, कोई नहीं रोक सकता है। अरे सर सौ सौ मान सकता है नहीं, हम बोले तुम भी वही मान लो, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन दस मानना, ठीक है। तो एरिया कितना हो जाएगा सौ। अब सवाल क्या बोला, सुन लो ध्यान से, क्या बोले सर इसका दस परसेंट बढ़ गया। सुन लो ध्यान से, किसी भी संख्या का दस परसेंट निकालना होगा बाबू, उसके एक डिजिट के बाद पॉइंट चिपका लो। सर एक डिजिट का पॉइंट चिपकाएंगे एक हो जाएगा, हाँ तो दस का दस परसेंट एक होता है, तो इसका मतलब सर एक बढ़ गया, तो दस पर एक बढ़ाएंगे कितना होगा ग्यारह। यहां सुन लो ध्यान से, सर ये दस परसेंट कम कर दिया, हम बोले दस का दस परसेंट एक होता है और दस में एक कम करेंगे बाबू कितना बचेगा नौ, और गुना करो ग्यारह गुना नौ कितना होता है निन्यानवे। तो देख लो पहले हमारे एरिया सौ था, अब निन्यानवे हो गया, मतलब साफ साफ बोल सकता है एक परसेंट का बाबू इंक्रीमेंट। तो ये तुम मन में नहीं मार सकता था क्या सर? एक बार दस परसेंट बढ़ गया मतलब ग्यारह, और एक परसेंट घट गया मतलब नौ, ग्यारह नौ निन्यानवे मतलब एक परसेंट कम। ओरल करो और आगे घर निकलो, ठीक है। चलिए तो ये जो उम्दा तरीका है इससे बात करते हैं ना कि फार्मूले से, ठीक है। चलिए अगला सवाल गाइस आपके स्क्रीन पे ये रहा।
सर क्या है? हम बोले सुनो क्या है बताता हूं तुमको अभी, देख लो क्या है। बोला सर स्टूडेंट जो है सो तीस परसेंट जो है क्या लगा, एक छात्र अपनी धनराशि का तीस परसेंट व्यय करता मतलब खर्च करता है। अरे सर इसका इनकम ही नहीं पता है। हम बोले अरे भैया तो परसेंटेज पढ़ लो, सौ मानने से क्यों डरते हो यार, तो मान लो ना बंदा सौ रुपया कमाता है और ये बोलता है सर ये बचत कितना है, तीस परसेंट खर्च कर दिया और इक्कीस रुपया बचा लिया, तो बोला सर उसकी इनकम कितनी थी। हम बोले हम हम सॉल्व करते हैं, देखो इधर इसका मतलब समझो तीन चीज होता है बाबू, समझो तीन चीज होता है सर। इनकम हिंदी में इसको बोलते हैं आय, हिंदी वाले आय बोलते हैं, खर्च को बोलता है आप लोग एक्सपेंडिचर, ठीक है। अब ये मत बोलना sir English, Mithun sir English में पढ़ा दिया, हिंदी हमको समझ में आता है इंग्लिश नहीं आता। अरे रुक जाओ, इतना तुमको आता मेरे भाई। सेविंग्स हम बोले जबरदस्ती मान लेता हूं सर, सौ रुपया कमाए और तीस परसेंट का मतलब होता है सौ का तीस, तो सर हमारा बचत कितना हो गया सत्तर। हम बोले देख रहे मेरे भाई सौ रुपया कमाया तीस परसेंट खर्च कर दिया मतलब तीस, तो बच कितना गया सत्तर। सवाल बोला नहीं सर सत्तर नहीं बचाता हूं मैं तो इक्कीस रुपया बचाता हूं। हम बोले मेरे भाई मेरा इक्कीस का मान, ए मेरा सत्तर का मान तुम्हारे इक्कीस के बराबर, क्योंकि हमारे हिसाब से हम सत्तर रुपया बचाया हूं और तुम बोला इक्कीस, तो ठीक है सर। हम बोले एक रेशियो का मान यहां से क्या होगा, अरे सर वो इक्कीस बटे क्या हो जाएगा सत्तर, तो आपको एक रेशियो चाहिए कि आपको इनकम जिसको सौ माने थे वो चाहिए, नहीं सर हमको सौ चाहिए इनकम। हम बोले लो तो सौ का मान तुम्हारे सामने निकाल देता हूं मेरे दोस्त, इक्कीस बटे सत्तर और गुने क्या कर दूं सर सौ। हम बोले जीरो से जीरो टाटा बाय बाय करो, सात से करा दो सर तीन बार में और ये दस गुना हो जाएगा, मतलब दस गुने तीन मतलब कितना तीस, तो सर इसका इनकम तीस होगा, ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये तरीका होना चाहिए आपको किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है मेरे दोस्त, ठीक है सर, आगे बढ़े।